हम जानते हैं कि समीकरण एक और दो रैखिक समीकरण युग्म है, जिसे हम अलग-अलग तरीकों से हल कर सकते हैं। पर क्या a one into one upon x plus b one into one upon y plus c one बराबर शून्य और a two into one upon x plus b two into one upon y plus c two बराबर ज़ीरो भी रैखिक समीकरण के युग्म है? इसके बारे में सोचिए और उत्तर दीजिए। चलिए देखते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि a one into one upon x plus b one into one upon y plus c one बराबर शून्य को कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं और a two one upon x plus b two into one upon y plus c two बराबर शून्य को हम कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। समीकरण तीन और चार में x और y का घात माइनस वन है, इसलिए यह रैखिक समीकरण नहीं है। पर क्या हम इन्हें रैखिक युग्म के रूप में बना सकते हैं? जी हाँ, हम दोनों समीकरण को रैखिक समीकरण युग्म के रूप में लिख सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। वन अपॉन एक्स को p और वन अपॉन वाई को q से प्रतिस्थापित करने पर हमें a one p plus b one q plus c one बराबर शून्य और a two p plus b two q plus c two बराबर शून्य के रूप का समीकरण मिलेगा, जो कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है। आइए इसे और अच्छे से समझने के लिए कुछ उदाहरण देखते हैं। इस रैखिक समीकरण युग्म को सॉल्व करते हैं। हम जानते हैं कि समीकरण युग्म समीकरण एक और दो रैखिक नहीं है और समीकरण एक और दो में वन अपॉन एक्स को p और वन अपॉन वाई को q से प्रतिस्थापित करने पर समीकरण तीन और चार मिलेगा, जो कि रैखिक समीकरण युग्म है। वीडियो को रोके और इस प्रश्न को सॉल्व करें। आपने देखा हमें p बराबर टू और q बराबर थ्री मिलेगा। क्या p बराबर टू और q बराबर तीन समीकरण एक और दो का हल है? जी नहीं, क्योंकि समीकरण एक और दो में x और y चर है, जबकि हमने p और q का मान निकाला है। हम जानते हैं वन अपॉन एक्स बराबर p बराबर टू है, इसलिए x बराबर वन अपॉन टू मिलेगा और इसी तरह y बराबर वन अपॉन थ्री मिलेगा, इसलिए x बराबर वन अपॉन टू और y बराबर वन अपॉन थ्री दिए गए समीकरण का हल है। इसे अब अपनी कॉपी में नोट कर लें।